प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मिशन यूक्रेन की। थोड़ी देर पहले ही प्रधानमंत्री मोदी यूक्रेन की राजधानी कीव पहुंचे हैं। यहां वो आज राष्ट्रपति जेलेन्स्की से मिलने से पहले कई और कार्यक्रमों में शामिल होने वाले हैं। कीव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कीव के शेवचेंको पार्क में Mahatma Gandhi की प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगे। प्रधानमंत्री आज भारतीय समुदाय के लोगों से मुलाकात करेंगे, भारतीय लोगों से मिलकर जानने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने युद्धग्रस्त यूक्रेन में किन हालातों का सामना किया। साथ ही वो भारत के इतिहास और संस्कृति में दिलचस्पी रखने वाले यूक्रेन के लोगों से भी मुलाकात करेंगे। इसके बीच प्रधानमंत्री मोदी की राष्ट्रपति जेलेन्स्की के साथ बहुप्रतीक्षित मुलाकात होगी। इस दौरे पे प्रधानमंत्री मोदी के साथ विदेश मंत्री जयशंकर और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल भी मौजूद हैं। कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी का यह दौरा सात घंटे का होगा, लेकिन इस यात्रा पे पूरी दुनिया की निगाहें टिकी होंगी, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी ऐसे समय में Kyiv पहुंचे हैं जब यूक्रेन और रूस के बीच 900 दिनों से जंग चल रही है और पूरी दुनिया को शांति का इंतजार है। इससे पहले जुलाई में प्रधानमंत्री मोदी रूस भी गए थे और राष्ट्रपति पुतिन से भी मिले थे। अब वो यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेन्स्की से मिलने वाले हैं। तो इस मुलाकात से क्या निकलेगा, इस पर सबकी नजर रहेगी।
और हमारे संवाददाता राजेश पवार ने भी कीव में लोगों से बातचीत की और जाना और समझा कि पीएम मोदी की कीव यात्रा को लेकर उनमें कितना उत्साह देखा जा रहा है। तो तस्वीरों के माध्यम से आपको दिखा रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक कीव दौरा अपने आप में बेहद खास माना जा रहा है। प्रधानमंत्री यहां पर भारतीय समुदाय के लोगों से उन्होंने मुलाकात की और यहां पर भारतीय मूल के जो तमाम लोग हैं प्रधानमंत्री की मौजूदगी को लेकर खासे उत्साहित दिखाई दिए।
देखिए, अगर आप देख सकते हैं आसपास, तो मैं इस वक्त उसी इलाके में हूं जहां अभी प्रधानमंत्री मोदी पहुंचे हैं। होटल में यहां रुके हुए हैं वो, और इस वक्त उन्होंने कुछ देर पहले जो भारतीय समुदाय के लोग हैं, इंडियन डायस्पोरा के लोगों से बातचीत की है और इस वक्त वो कुछ देर विश्राम करके उसके बाद उनके और प्रोग्राम्स यहाँ पर हैं जो कि मैं उनके शेड्यूल्ड है ऑलरेडी। Mahatma Gandhi की मूर्ति पर उन्होंने माला चढ़ानी है, फिर प्रेसिडेंट Zelensky की मुलाकात होगी। देखिए, रात को यहाँ रुकना सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से लाजमी नहीं है, तो ज्यादातर जो हेड ऑफ स्टेट्स आते हैं वो दिन में ही आके वापस चले जाते हैं। और प्रधानमंत्री मोदी भी, जहां तक मेरा अनुमान है, लोकल टाइम साढ़े चार बजे के आसपास यहाँ से रवाना हो जाएंगे वापस पोलैंड के लिए, जहां से वो फ्लाइट लेंगे वापस हिंदुस्तान के लिए। और यहाँ जो उनके प्रोग्राम है उसमें उनका, जैसे मैंने बताया कि Mahatma Gandhi की मूर्ति पर माला अर्पण करना है, उसके बाद उनकी प्रेसिडेंट Zelensky से मुलाकात होगी, एक जॉइंट स्टेटमेंट इश्यू होगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। तो ये सब आज उनके प्लान में यहाँ शामिल है। इसके अलावा एक खास बात यह है कि वो अपने होटल कमरे में ही जो यहाँ की मेन यूनिवर्सिटी है तारस शेवचेंको यूनिवर्सिटी, उसके हिंदी विभाग के स्टूडेंट्स हैं, उनसे अकेले मुलाकात करेंगे। वहाँ मीडिया उपस्थित नहीं होगा, लेकिन वो उन लोगों से मिलेंगे ताकि एक अच्छा संदेश भारतीय कल्चर के बारे में, भारत के बारे में लोकल लोगों के लिए जा सके।